हेलो फ्रेंड्स, आज हम पढ़ेंगे, कल हमने पढ़ा था हिंदी हम पंछी उन्मुक्त गगन के, और आज हम पढ़ेंगे हिंदी व्याकरण क्लास सेवन्थ का फ़र्स्ट लेसन, ठीक है? चलिए हम शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले हमें व्याकरण समझने के लिए ये समझना पड़ेगा कि भाषा क्या है। संसार का प्रत्येक प्राणी किसी न किसी प्रकार अपने भावों को प्रकट करता है, यानी कि हम लोग किसी न किसी प्रकार अपने भावों को एक दूसरे को बोलते हैं, कहते हैं। जैसे पक्षी चहचहाते हैं, विभिन्न जानवर अलग अलग आवाज़ें निकालते हैं, और मनुष्य हम लोग हैं जो हम तो सोच भी सकते हैं, विचार भी कर सकते हैं, चिंतन कर सकते हैं, तो हम क्या हैं, चिंतनशील प्राणी हैं। अपने भावों और विचारों को व्यक्त करने के लिए अपेक्षाकृत परिष्कृत रूप अपनाया है, जिसे धीरे धीरे भाषा का क्या हुआ, आविष्कार हुआ। शनै शनै मतलब क्या होता है, धीरे धीरे, ठीक है। भाषा, अब देखो भाषा के बारे में बताया गया है इसमें। भाषा शब्द किससे बना है, भाष धातु से बना है, जिसका अर्थ है बोलना। प्रारंभ में मनुष्य भी संकेतों द्वारा अपने विचारों को व्यक्त करते थे। पहले पहले जब होता था पुराने समय में, मनुष्य भी संकेतों से ही अपने विचार बताते थे, परंतु संकेतों द्वारा अपनी बात को पूरी तरह कह पाना संभव नहीं है। इसीलिए अपने मुख से निकली ध्वनि और अपने विचार अभि ध्वनि को अपने विचार अभिव्यक्ति का साधन बनाया गया। धीरे धीरे ध्वनियों से मिलकर क्या बने, शब्द बने, शब्दों से वाक्य बने, और वाक्यों से क्या हुआ, भाषा बनी। प्रारंभ में भाषा केवल मौखिक रूप में ही अस्तित्व में आई, यानी कि हम जिस भाषा का प्रयोग करते थे वो केवल मुँह से बोली जाती थी, मौखिक होती थी। जब विचारों को संचित करने की आवश्यकता महसूस, जब हमें ये लगा कि हमें उनको संभाल के रखना है, उसको लिख के भी देना है, लिखना भी है, तो उसको भाषा के, भाषा का आविष्कार उसमें हुआ, ठीक है। अब देखो जैसे ये चित्र में दिखाया गया है आपको, अरे राहुल तुमने कितना सुंदर चित्र बनाया है। उसका दोस्त पूछ रहा है उससे, अरे राहुल ये देखो तुमने कितना सुंदर चित्र बनाया है। फिर देव क्या, देव कह रहा है, देव क्या यह सचमुच सुंदर है? वो कह रहा है क्या यह सच में सुंदर है? तो फिर वो फिर बोल रहा है हाँ ये सचमुच सुंदर है। अपनी बात को रख रहा है, तो किस माध्यम से रख रहा है, भाषा के माध्यम से रख रहा है, ठीक है। चलिए अब आप समझ गए कि किस प्रकार भाषा की बात हो रही है। ऊपर पहले चित्र में राहुल और देव बोलकर एक दूसरे को के विचार जान रहे हैं। ये क्या हुआ, भाषा का मौखिक रूप है। वो उससे बोल रहा है, पूछ रहा है और वो उसे बता रहा है, तो क्या है ये मौखिक रूप है भाषा का, ठीक है।
अब आप समझ गए कि जिसलिए क्या चीज़ है? भाषा वह साधन है जिसके द्वारा व्यक्ति अपने भावों और विचारों को बोलकर अथवा लिखकर व्यक्त करता है अथवा दूसरे के भावों और विचारों को सुनकर अथवा पढ़कर समझता है। तो वो क्या चीज़ है? भाषा उसके लिए एक साधन बनाया गया है कि भाषा के द्वारा ये चीज़ हो सकता है। तो अब आपको प्रश्न पूछा जाएगा कि भाषा के कितने रूप हैं, ठीक है? तो आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, आपने ये पढ़ा है कि भाषा के कितने रूप हैं, दो रूप हैं, एक मौखिक और लिखित। ऐसे आपका क्वेश्चन आता है, ठीक है? अब आपसे ये पूछा जाएगा कि मौखिक भाषा क्या है? इसमें वक्ता अपनी बात कहता है और श्रोता सुनता है। वक्ता मतलब जैसे मैं बोल रही हूँ और इस समय श्रोता कौन है? आप लोग हैं, आप लोग जो सुन रहे हैं, अपनी मेरी बात को समझ रहे हैं, ठीक है? इस प्रकार का वह रूप जिसमें एक व्यक्ति बोलकर अपने विचार प्रकट करता है और दूसरा व्यक्ति सुनकर उसे समझता है, तो वह क्या है? मौखिक भाषा। अभी हम कौन सी भाषा का प्रयोग कर रहे हैं? मौखिक भाषा का प्रयोग कर रहे हैं। तो मौखिक भाषा क्या क्या इसके उदाहरण बता सकते हैं हम? टेलीफोन पर बात करना मौखिक रूप में बात करते हैं ना। भाषण भाषण देते हैं मौखिक, बोल रहा है एक जना, एक जना सुनता है, वार्तालाप करते हैं आपस में दो लोग, तो क्या है भाषा, मौखिक भाषा का उदाहरण है। ये सब क्या है? मौखिक भाषा है, ठीक है। इसलिए इसमें भाषा का ये महत्व है, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं हम। अब आते हैं लिखित भाषा में। लिखित भाषा कौन सी होती है? देखो, जिसमें एक व्यक्ति लिखकर अपने विचार या भाव प्रकट करता है और दूसरा उसे पढ़कर समझता है। अब मैं आपको जैसे कोई चीज़ लिख के दूंगी तो आप उसे फिर पढ़ेंगे, उसे समझेंगे, तो आपको पढ़ना भी आना चाहिए और मुझे लिखना आना चाहिए, तो वो क्या है? लिखित भाषा। तो लिखित भाषा के क्या उदाहरण है? देखिए, पत्र लिख सकते हैं, पत्र लिख के भेजते हैं किसी को, वो पत्र पढ़ता है, समझता है। लेख लिखते हैं, पत्रिकाएँ होती हैं, समाचार पत्र होते हैं, कहानियाँ होती हैं, जीवनियाँ, कविताएँ, जो भी हैं, ये सब क्या हैं? लिखित भाषा के उदाहरण हैं। इसलिए अब आप समझ गए होंगे, आपको समझ में आ गई होंगी मौखिक और लिखित दोनों भाषा, ठीक है। और इसके अलावा भाषा का एक अन्य रूप और है, वो क्या है? वो है सांकेतिक भाषा। भाषा के इस रूप का प्रयोग बहुत कम होता है। अब जो कि लिखित भाषा का प्रयोग होने लग गया, मौखिक भाषा का प्रयोग होने लग गया, तो अब जो है सांकेतिक भाषाओं का बहुत कम प्रयोग किया जाता है, ठीक है। मौखिक भाषा के, लिखित भाषा के उदाहरण देखे आपने, ये सब क्या थे? लिखित भाषा के उदाहरण थे। पत्र लेखन, समाचार पत्र, ये सब लिखित भाषा के उदाहरण हैं, ठीक है। और सांकेतिक भाषा, इसके अलावा एक भाषा ये है, सांकेतिक भाषा भी एक भाषा है, ठीक। चलिए <clears throat> आगे बढ़ते हैं।
जब कोई बात संकेतों द्वारा समझाई जाती है या इशारों द्वारा बताई जाती है तो उस भाषा को क्या कहा जाता है? सांकेतिक भाषा कहलाती है। जैसे चौराहे पर जो सिपाही देखा होगा आपने सबने, खड़ा रहता है, वो इशारों से हाथ हिलाता है, वो करता है, या मूक बधिर लोगों को इशारों के द्वारा बात बताई जाती है, जो सुनते नहीं है, उनको इशारों से बताते हैं ना हम तो और वार्तालाप करते हैं उनसे तो उसे क्या कहा जाता है? उसे सांकेतिक भाषा कहते हैं, ठीक है? और एक अब है मातृभाषा। अब पहले तो भाषा आई, अब आई मातृभाषा। मातृभाषा किसे कहते हैं? बालक जिस परिवार में जन्म लेता है, उस परिवार के सभी सदस्यों के द्वारा बोली जाने वाली भाषा वह सबसे पहले सीखता है। यही उसकी क्या कहलाती है? मातृभाषा। जैसे हम घर में सबसे मम्मी, पापा सबसे बोलना सीखते हैं, जो भी दादी, नानी हमारे बोलते हैं घर में, उसी को बच्चा जब पहले सबसे सीखता है तो उन्हीं से सीखता है। तो उस भाषा को क्या कहा जाता है? मातृभाषा कहा जाता है, जो अपने परिवार के द्वारा ही सीखी जाती है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ें। राष्ट्रभाषा क्या है? आप देखिएगा ही राष्ट्रभाषा। वह भाषा जो देश के अधिकतर निवासियों द्वारा प्रयोग में लाई जाती है, उसे क्या कहा जाता है? राष्ट्रभाषा कहा जाता है। सभी देशों की अपनी अपनी राष्ट्रभाषाएँ होती हैं। हर देश की अलग अलग राष्ट्रभाषा, जैसे अमेरिका की अंग्रेजी है है ना? अमेरिका की राष्ट्रभाषा क्या है? अंग्रेजी है। और चीन की चीन की राष्ट्रभाषा चीनी हो गई, इसकी अंग्रेजी हो गई, जापान की राष्ट्रभाषा क्या है? जापानी हो गई और रूस की राष्ट्रभाषा रूसी हो गई। उसी प्रकार हमारे देश की राष्ट्रभाषा क्या है? हमारे देश की राष्ट्रभाषा है हिंदी। हमारी राष्ट्रभाषा हिंदी है और ज़्यादातर लोगों के द्वारा सत्तर से प्रतिशत पचहत्तर प्रतिशत लोगों के द्वारा हिंदी भाषा का ही यहाँ प्रयोग किया जाता है। अब देखिए, अब है राजभाषा। अब देखो राजभाषा किसे कहते हैं? भाषा समझ गए आप, मातृभाषा समझ गए, राष्ट्रभाषा समझ गए। अब देखो राजभाषा क्या है। राजभाषा उसे कहा जाता है जो कि सरकारी कामकाज में प्रयोग में लाई जाती है, जैसे कार्यालयों में, ऑफिसों में जो भाषा का हम प्रयोग करते हैं उसे कहा जाता है राजभाषा। ठीक है, हिंदी को भारत की राजभाषा कब स्वीकार किया, ये क्वेश्चन आपका पूछा जाता है बहुत बार। हर जगह हर कंपटीशन में भी ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि हिंदी को राजभाषा कब स्वीकार किया, तो वो है चौदह सितंबर सन उन्नीस सौ उनचास को हिंदी को राज राजभाषा के रूप में स्वीकार किया गया और केंद्रीय सरकार के काम के लिए इसको अनिवार्य कर दिया गया। ठीक है, इसी कारण चौदह सितंबर को हिंदी दिवस मनाया जाता है। अब आप लोगों से ये भी क्वेश्चन इससे पूछा जा सकता है कि हिंदी दिवस कब मनाया जाता है, तो आप लोग क्या क्या जवाब देंगे? हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? चौदह सितंबर को हिंदी दिवस मनाया जाता है।
ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। अगला देखिए, मानक भाषा। विद्वानों और शिक्षाविदों द्वारा भाषा में एक रूपता लाने के लिए भाषा के जिस रूप को स्वीकार किया गया या मान्यता दी गई, उसे क्या कहा जाता है? मानक भाषा। ठीक, जिस हिंदी को हमने भाषा में सभी जगह एक सी समानता है उस रूप को दिया गया, उसके लिए एक भाषा बनाई गई जिसे मानक भाषा कहा गया। भाषा में एक ही वर्ण या शब्द के एक से अधिक रूप प्रचलित हो सकते हैं, ऐसे में उनकी किसी एक रूप को द्वारा मान्यता दी जा सकती है। ठीक है, अब देखो गई है, जैसे गई, इसमें कौन सा गई मा गई लिया जाएगा? ये गई माना जाएगा। ये अब देखो गई कैसे लिखते हैं हम, आप लोग भी लिखते होगे गई, ये गलत है, ये गलत है, ये मानक रूप इसका सही माना गया। अंत ये ये नहीं माना गया, ये माना गया इसका मानक रूप, ये शुद्ध, ये शुद्ध मानक रूप माना गया। ठीक है, भाषा का स्थानीय रूप अब है बोली और भाषा। अब देखना है हमें बोली और भाषा क्या है। भाषा का स्थानीय रूप क्या कहलाता है? बोली कहलाता है। जैसे हम एक जगह में रहते हैं, एक नगर में, एक वहाँ क्या जो भाषा होगी उसे क्या कहा जाता है? बोली कहा जाता है। इसका प्रयोग एक सीमित क्षेत्र में प्रयोग किया जाएगा, यानी कि उसी हिस्से में किया जाएगा, जैसे गांव में किया जाएगा ना। बोली में लोकगीत व लोक कथाओं की रचना होती है। वहाँ की लोकगीत उस भाषा में होंगे और इसका प्रचलन मौखिक रूप में ही होता है। ठीक, भारत में लगभग 600 से अधिक बोली बोलियाँ जाती है, जैसे भोजपुरी बोली जाती है, मगही बोली जाती है, बुंदेली, भांगड़ू आदि भाषा बोली का विकसित रूप होती है। इसमें साहित्य की रचना की जाती है, भाषा में ही साहित्य की रचना भी की जाती है। इसका प्रयोग विस्तृत क्षेत्र में किया जाता है। प्रत्येक राज्य की एक अपनी भाषा होती है, जैसे पंजाब की क्या है? पंजाबी, गुजरात की गुरमुखी, नहीं गुजरात की गुजराती, सॉरी गुरमुखी नहीं, गुजरात की गुजराती होती है, और असम की असमिया, कश्मीर की। इसमें आपसे ये सवाल पूछे जाते हैं कि किस राज्य की भाषा कौन सी है। पंजाब की पूछेंगे पंजाबी, गुजरात की पूछेंगे गुजराती, ठीक है, असम की असमिया, असम की भाषा पूछी जाएगी तो असमिया, कश्मीर की कश्मीरी। भारतीय संविधान में 22 भाषाओं को मान्यता प्रदान दी गई है। ये हैं हिंदी, असमिया, बंगला, डांगरी, बोड़ा, उर्दू, ये कश्मीरी, कोंकणी, मैथिली, मलयालम, ये सारी भाषाएं भारत के संविधान में इन सबको मान्यता प्रदान की गई है। ठीक है, चलिए आज आपके लिए इतना काफ़ी है। आप इतना समझना, इसको पढ़ने की कोशिश करना, आगे हम कल पढ़ेंगे। ठीक है, ओके, थैंक यू बच्चों।